ताजनगरी की धरा पर कोठी मीना बाजार के चित्रकूट धाम में इन दिनों मंगलमय परिवार का श्री राम उत्सव चल रहा है। श्री राम कथा उत्सव में शनिवार को व्यासपीठ से राष्ट्रसंत विजय कौशल जी महाराज ने भक्तजनों को श्री राम और उनके भाई भरत के प्रेम और संवाद की मनोहारी कथा का श्रवण कराया। कोठी मीना बाजार के चित्रकूट धाम में इन दिनों मंगलमय परिवार आगरा का श्री राम उत्सव चल रहा है। श्री राम कथा उत्सव में शनिवार को व्यासपीठ से राष्ट्र संत विजय कौशल जी महाराज ने भक्तजनों को श्री राम और भरत के प्रेम, विश्वास और संवाद की मनोहारी कथा का श्रवण कराया।
एक न किया होता, मैंने ये न किया होता, मैंने न किया होता, ये मैं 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 बकरी कहे गले छुरी चलवाए, मैना ने मैना कही प्यार से पाली जाए। है? ये मैं मैं करने में जरा सी एक बार को भगवान नेट स्विच ऑफ कर दे, फिर उठा लो, खुद ही उठ जाओ। तो।
शहर की जानी मानी वरिष्ठ समाज सेवी मधु बघेल एवं मंगलमय परिवार आगरा के मुरारी लाल अग्रवाल और महामंत्री राकेश अग्रवाल ने बताया कि गुरुवर राष्ट्र संत विजय कौशल जी महाराज लंबे समय के बाद ताजनगरी की इस पवित्र धरा पर श्री राम कथा का श्रवण करा रहे हैं। इसमें शहर भर से भक्तजनों का हुजूम उमड़ रहा है। हालात यह हैं कि पंडाल में पैर रखने के लिए जगह नहीं है। शहर की कई बड़ी नामचीन हस्तियां भी गुरुवर से आशीर्वाद लेने के लिए कथा स्थल पर पहुंच रही हैं।
आज कथा का छठवां दिन है और भीड़ भी आप देख रहे हैं कि बहुत है। आगरा में एक ये जो सैलाब उमड़ा है भक्ति का, ये बहुत ही सराहनीय है। और सबसे पहले मैं हमेशा जब से भी मेरी ये न्यूज़ चैनल पे मेरे से पूछा जा रहा है, मैं मंगलमय परिवार को बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन और हार्दिक आभार और हार्दिक धन्यवाद कहना चाहूँगी कि उन्होंने इतना सुंदर यहाँ पर आयोजन कराया है कि पूरा आगरा ही भक्तिमय हो गया है। और भगवान राम की कथा कौशल जी महाराज के मुखारबिंद से बिल्कुल ऐसे लगता है कि हम राम के ही जो जिस युग में वो थे उसी युग में हम चले गए हैं।
यहाँ मैं लगातार पहले दिन से आ रहा हूँ। विजय कौशल जी महाराज के लोग ये कहावत है गंगा बह रही है, लेकिन मैं तो ये बोलूँगा कि विजय कौशल जी के मुखारबिंद से गंगा, जमुना, सरस्वती तीनों बह रही हैं, क्योंकि हर तरह की बात सुनाना। आज का प्रसंग केवल भरत जी के ऊपर था। भाई के प्रति कितना प्रेम होता है, कितना त्याग होता है। पैदल चल के गए, कैसे उन्होंने भोजन किया 14 वर्ष तक, ये सारी चीज़ विजय कौशल जी ने बताई। ये पहली बार मैंने इतना भरत जी के ऊपर जो महाराज जी ने प्रवचन दिया है, मैंने अपने जीवन में पहली बार इतना वृत्तांत से सुना है।
हम लोग आप देख रहे हैं पंडाल को कि कहीं भी तिल भर जगह रखने के लिए हमारे पास आज जगह नहीं बची है। और भी कल हम इस पंडाल को और आगे बढ़वा देंगे। कल हमारा लास्ट दिन है 10 बजे से 12 बजे तक।
आज क्या कुछ विशेष रहा?
आज विशेष ये रहा कि प्रभु ने ये कहा है, हमारे विजय कौशल जी महाराज ने ये वाली बात कही है कि आप साधु भी बन सकते हैं, भगवान आपका भला भी कर सकता है। आप गृहस्थ में रह कर के ही ईश्वर का अगर नाम लेंगे तो निश्चित रूप से आपको ईश्वर मिलेगा।
कोठी मीना बाजार मैदान के चित्रकूट धाम में चल रहे श्री राम कथा उत्सव में भक्तजनों की भीड़ राष्ट्र संत विजय कौशल जी महाराज की मंगलवाणी सुनने के लिए उमड़ रही है। भक्तजनों का कहना है कि गुरुवर की वाणी सुनकर उनका जीवन धन्य हो गया।
और ये कथा की अमृत वर्षा हो रही है। आज अगर हम देखें तो छठे दिन के अंदर पंडाल के अंदर मैं समझता हूँ करीब 2-2.5 हजार आदमी पंडाल के बाहर खड़ा हुआ कथा सुनने आए। मैं आगरा से अपने भक्तिगण सभी मंगलमय परिवार और आगरा वासियों से सबसे कहना चाहता हूँ, कल कथा का अंतिम चरण है, तो कल जो है यहाँ कथा का समय हमारा 10 बजे से 12 बजे तक रहेगा। पूज्य संत विजय कौशल जी महाराज जी 10 बजे आ जाएंगे।
हजारों की तादाद में जो भक्त बैठे हैं वो भाव विभोर हो गए हैं। और आज भी आप देख रहे होंगे इस पंडाल में व्यवस्था की दृष्टि से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर पंडाल में पैर रखने की जगह नहीं, हमने जगह बढ़ाई है। कल भी और जगह बढ़ाएंगे क्योंकि कल हमारी पूज्य श्री राम कथा का जो विराम होने जा रहा है तो कल और भीड़ बढ़ेगी।
पूज्य महाराज जी से अनुरोध करता हूँ, ऐसे प्रवचन हम लोगों को हर साल हर 6 महीने के अंदर मिलते रहेंगे तो हमारा मन भी साफ रहेगा, तन भी साफ रहेगा। और जो आज हमारी जनता में और हमारी समाज में कुछ ऐसी द्वेष कुरीतियाँ जो घुस जाती हैं, वो महाराज जी के ऐसे प्रवचनों को सुनकर वो सारी दूर होती हैं। सारी व्यवस्थाओं को महाराज जी के सम्मुख अगर हम रखते हैं तो बहुत ही अलग हटके इनका एक प्रवचन रहता है। उनकी कथा का रसपान हम सब लोग करते हैं, प्रतिदिन करते हैं।
सुबह से ही लोग आने और 2 बजे जैसे कार्यक्रम हुआ है उसमें हजारों की संख्या में लोग आ रहे हैं और जगह कम पड़ रही है और इसका कल विराम होगा। आज लोगों ने अपना राम कथा में बड़ा आनंद ले रहे हैं और विजय महाराज जी के आशीर्वाद उनको प्राप्त हो रहा है।
19 दिसंबर से शुरू हुआ श्री राम कथा महोत्सव 25 दिसंबर को समाप्त होगा। भक्तजनों को अधिक संख्या में कथा स्थल तक लाने के लिए आयोजन समिति ने शहर भर में 10 स्थानों पर बसें लगाई हैं। Sea News के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।